इस महत्वपूर्ण प्रश्न पर इस संक्षिप्त वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वह है, मैं अनंत काल कहाँ बिताऊंगा? क्या मैं स्वर्ग जाऊंगा या मैं नरक जा रहा हूँ? तुम्हें मालूम है, बाइबल कहती है कि हम वास्तव में जान सकते हैं। एक जॉन अध्याय पाँच वचन तेरह में मुझे ये पढ़ने दो। यहाँ कहा जाता है ये चीज़ें परमेश्वर का वचन। मुझे ख्याल है मैंने तुम्हें लिखा है जो ईश्वर के पुत्र के नाम पर विश्वास करते हैं। यहाँ कहा गया है ताकि तुम जान सको तुम्हारे पास अनंत जीवन है। इसमें कि आप परमेश्वर के पुत्र के नाम पर विश्वास कर सकते हैं। परमेश्वर कहता है कि बाइबल हमें दी गई थी ताकि हम उस बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न का उत्तर जान सकें, क्या मैं स्वर्ग जा रहा हूँ मेरा मरने के बाद? मूल रूप से हमें चार बातों को समझने की ज़रूरत है। और क्या मैं कह सकता हूँ पहले तौर पर हमारा विश्वास अपरिवर्तनीय पर होना चाहिए। परमेश्वर का वचन मैं आपको बता सकता हूँ जिसमें मैं विश्वास करता हूँ स्वर्ग जाने के बारे में, लेकिन ये कुछ भी नहीं कहता जब तक भगवान भी वही ना कहें। ये परमेश्वर ही है जो अंतिम प्राधिकारी है सभी शाश्वत चीज़ों पर। और भगवान कहते हैं कि हम निश्चित रूप से जान सकते हैं कि हम स्वर्ग जा रहे हैं। और मुझे बाइबल क्या कहती है आपके साथ साझा करने दीजिए। सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमारी स्थिति भगवान के सामने क्या है। और परमेश्वर कहते हैं रोमियो अध्याय तीन श्लोक दस में, जैसा कि लिखा है कोई धार्मिक नहीं है ना कोई। वह शब्द धार्मिक वहाँ सही है। भगवान कहते हैं कि कोई भी पूर्ण नहीं है। मुझे मालूम है कि मैं पूर्ण नहीं हूँ, और क्या पता आप भी सही नहीं हैं और हम सही नहीं हैं, क्योंकि उसी अध्याय की छब्बीसवीं पंक्ति में भगवान कहते हैं और परमेश्वर की महिमा की कमी आती है। हम सभी की एक सामान्य बात है, मुझे नहीं पता कि कौन इस वीडियो को देख रहा है, क्या राष्ट्रीयता, आप कहाँ से आए, आपकी पृष्ठभूमि और ये सब, लेकिन हम सभी के पास एक बात सामान्य है, ईश्वर की दृष्टि में हम वफादार हैं। हम सभी पापी हैं और मुझे इसकी मान्यता दिलाने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ कि मैं पापी हूँ और इसलिए ईश्वर कहते हैं कि हम में से कोई भी धर्मी नहीं है, कोई भी पूर्ण नहीं है। ये वह पहली बात है जिसे हमें समझना चाहिए अगर हम स्वर्ग जाना चाहते हैं। सबसे पहले भगवान की नज़रों में कोई भी योग्य नहीं है। अब अधिकृत ना होने की बुरी खबर यह है कि उसका दंड है, उसके परिणाम हैं। भगवान कहते हैं पाप का भुगतान मृत्यु होता है। भगवान कहते हैं और जो मैंने अपने पाप के लिए देना है यह मृत्यु है। और मैं कहता हूँ ठीक है, आप जानते हैं ये बहुत बुरा नहीं है, तो मैं बस मर जाता हूँ, कब्र में दफन हो जाता हूँ और बस वही है। इसके साथ एकमात्र समस्या यह है कि हम सभी को हमेशा कहीं ना कहीं रहना होगा। और वह मौत जिसकी बाइबल बात करती है वह सिर्फ कब्र में दफन होना नहीं है। ये वास्तव में एक अनंत स्थल है। बाइबल इसे जीवन की झील कहती है। प्रकाशितवाणी की पुस्तक में ईश्वर कहते हैं और मृत्यु और नरक को अग्नि की झील में डाला गया। ये दूसरी बार है कि ईश्वर कहते हैं और मृत्यु और नरक को अग्नि की झील में डाला गया। ये दूसरी मौत है। देखो, भगवान कहते हैं क्योंकि मैं सही नहीं हूँ, क्योंकि मैं एक पापी हूँ, मुझे सजा होनी चाहिए। पाप का परिणाम मृत्यु है, मुझे नरक में जाना चाहिए और हमेशा के लिए नरक में रहना चाहिए। ये खराब समाचार है। तो अगर हम स्वर्ग जाना चाहते हैं तो हमें पहले ये समझना होगा कि ये खराब समाचार है। खराब समाचार ये है कि परमेश्वर के सामने जो धार्मिक है केवल वही पूर्ण है। हम सभी पापी हैं और क्योंकि हम पापी हैं हमें मरना चाहिए और नरक में जाना चाहिए। और जाने के बाद हम वहाँ हमेशा के लिए फंस जाते हैं। नरक से भागना संभव नहीं है। लेकिन अच्छी खबर है, भगवान कहते हैं कि 2000 साल पहले यहाँ पृथ्वी पर कोई जन्मा था, एक बहुत ही विशेष व्यक्ति उनका नाम यीशु था। यीशु परमेश्वर का पुत्र है। और वह कारण वह आया, बाइबल कहती है, वह हमारे पापों के लिए मरने के लिए आया था। रोमियो की पुस्तक में बाइबल कहती है कि मसीह हमारे पापों के लिए मरा। देखो, यीशु जो भगवान हैं, किसी को भी अपने पापों के लिए भुगतान करने की ज़रूरत नहीं थी, उनके पास कोई नहीं था। लेकिन उनका आना इसलिए था कि वह हमारे पापों का भुगतान कर सकें, क्योंकि हम पापी हैं। तो उन्होंने एक सही जीवन बिताया और उन्हें गलती का आरोप लगाया गया। हालाँकि वे निर्दोष थे और उस क्रूस पर बाइबल कहती है कि दोषहीन को दोषी के लिए दंडित किया गया। बाइबल कहती है कि उसने मेरे लिए मरे, पाप मुक्त व्यक्ति मर गया पाप के लिए। 2000 वर्ष पहले क्रूस पर ईश्वर को हमारे द्वारा किए जाने वाले सभी पापों का ज्ञान था और पिता परमेश्वर ने हमारे सभी पापों को अपने पुत्र पर डाल दिया। क्रूस पर यीशु ने मेरे पापों के लिए मरने का बलिदान दिया। उसे मरने की आवश्यकता नहीं थी, मुझे मरना चाहिए। और उसने मेरी सज़ा को खुद पर ले लिया। वह मर गया बिल्कुल, और उसे दफना दिया गया और तीन दिनों के बाद वह फिर से जीवित हो गया। जब वह फिर से जी उठे तो यह हमें दिखाता है कि पाप का भुगतान हो चुका है। देखो, मैं अपने पाप का भुगतान नहीं कर सकता। मेरे पाप के लिए भुगतान करने का एकमात्र तरीका मरना है और नरक में जाना है। और आप अपने पाप के लिए भुगतान नहीं कर सकते क्योंकि पाप की सज़ा केवल मृत्यु ही है। लेकिन यीशु मसीह, बाइबल कहती है, मर गए हमारे लिए। वह दफना दिया गया, वह फिर से उठा। जब यीशु फिर से उठे तो उन्होंने अनंत जीवन का उपहार खरीदा। देखो, अनंत जीवन तोहफा है। मेरे पास यहाँ एक कलम है। तो मान लेते हैं कि ये क्रिसमस का समय है और सामान्यतया क्रिसमस के समय हम उपहार देते हैं। और मान लेते हैं कि मैं आपको एक उपहार देने जा रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि ये पेन क्रिसमस के लिए आपके लिए एक उपहार है, लेकिन इसे देने से पहले आपको पहले मुझे पाँच डॉलर देने होंगे। वह तोहफा नहीं है, क्योंकि अब आप इसके लिए भुगत रहे हैं। मैं कहता हूँ भूल जाओ पाँच डॉलर। आप जानते हैं यदि आप मेरी कार धोते हैं तो मैं आपको एक उपहार दूंगा। वह एक उपहार नहीं हो सकता, क्योंकि फिर भी आप मेरे लिए काम कर रहे हैं, आप मेरी ओर से कुछ कर रहे हैं। मैंने कहा उसे भूल जाओ, तुम्हें मुझे पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें कार धोने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप जानते हैं, अगर आप चर्च जाते हैं, अपनी बाइबल पढ़ें, हर दिन प्रार्थना करें और अपने पड़ोसियों के प्रति अच्छे बने, मैं आपको एक उपहार दूंगा। आप जानते हैं, कुछ लोग कहेंगे ठीक है, ये एक उपहार हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको ये समझना होगा कि आप फिर भी बदले में कुछ कर रहे हैं। देखिए, बाइबल कहती है कि आप विश्वास के माध्यम से ईश्वर की कृपा द्वारा बचाए गए हैं और ये आपके अपने आप से नहीं है, ये ईश्वर का उपहार है, कामों की वजह से नहीं जिससे कि कोई मनुष्य डींग मार सके। मैं सोचता था कि अगर मैं स्वर्ग जाना चाहता हूँ तो मुझे कुछ निश्चित काम करने होंगे, मुझे कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, लेकिन वह मेरे पापों का भुगतान नहीं करता, क्योंकि बाइबल कहती है कि पाप का वेतन मौत ही है। मेरे पापों की सज़ा भुगतने का एकमात्र तरीका मेरी मृत्यु है और नरक जाओ। यही कारण है कि यीशु को यहाँ मरना पड़ा। इसलिए वह पृथ्वी पर आया ताकि वह हमारा बलिदान हो सके। और जब उन्होंने कब्र से उठकर जीवन की महसूस की तो वह हर एक के लिए अनंत जीवन खरीद लिया। अब यहाँ बात होती है, बस क्योंकि यह उपलब्ध है इसका मतलब यह नहीं है कि यह आपका है। अनंत जीवन का उपहार उनके लिए उपलब्ध है जो इसे चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह आपका हो गया है क्योंकि यीशु ने इसका भुगतान किया। और आप उसे अपना बनाने का तरीका बस यह है कि आप सीधे सा सवाल करें और यह उत्तर इतना सीधा है। भगवान कहते हैं, अगर आप मानने के लिए तैयार हैं कि आप एक पापी हैं और आपको मरने और नरक जाने का हकदार मानते हैं और आपके लिए स्वर्ग जाने का कोई अन्य तरीका नहीं है, न केवल आपके कर्म, आपका धर्म, चर्च सदस्यता। मैं एक बैप्टिस्ट हूँ, लेकिन बैप्टिस्ट होने से मुझे स्वर्ग में नहीं पहुंचाया जा सकता। देखो, अगर हम स्वर्ग जाने के उन सभी अन्य तरीकों को अस्वीकार करते हैं और केवल वही रास्ता स्वीकार करें जिसे ईश्वर ने प्रदान किया है। ईश्वर कहता है कि मैं तुम्हें अनंत जीवन दूंगा। जॉन चौदह छह में यीशु ने यह कहा, मैं रास्ता हूं, सच और झूठ। फिर उसने कहा, कोई आदमी पिता के पास नहीं आता लेकिन मेरे द्वारा। कोई धर्म नहीं है, कोई चर्च नहीं है, कोई अच्छा कर्म भी हमें स्वर्ग तक नहीं पहुंचा सकता। स्वर्ग तक पहुंचाने वाला केवल एक है, वह है यीशु मसीह, क्योंकि 2000 साल पहले कैलवरी में उसने भुगतान किया था जो आप और मैं नहीं चुका सकते। वह मर गया आ, हमारे लिए। और भगवान कहते हैं कि आपको बस मुझसे पूछना होगा। आप जानते हैं, अगर आप मुझसे अनंत जीवन की प्रार्थना करेंगे और मुझ पर विश्वास करेंगे, जीवनदाता के रूप में यीशु कहता है, मैं आपको अनंत जीवन दूंगा। और जब तुम मर जाते हो, तुम स्वर्ग जाते हो। रोमी दस तेरह के अनुसार पूछने का तरीका है। बाइबल कहती है, जो कोई भी प्रभु का नाम लेगा वह बच जाएगा। इतनी सी बात है। थोड़ी और साधारण प्रार्थना, आप बस यीशु मसीह से अपना उद्धारकर्ता बनने का अनुरोध करें और आपको स्वर्ग तक ले जाने के लिए उन्हीं पर अपना विश्वास रखें। कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं, ना कि आप खुद। यीशु कहते हैं, मैं तुम्हें वह उपहार दूंगा। वैसे यीशु ने हमें प्यार करने के लिए वह किया। वह नहीं चाहता कि किसी को नरक में जाना पड़े। बाइबल कहती है कि वह यह नहीं चाहता कि कोई भी नष्ट हो, लेकिन सभी पश्चाताप करें। वह तुम्हें चाहता है स्वर्ग जाने के लिए। परमेश्वर ने जॉन थ्री सोलह में कहा, परमेश्वर ने दुनिया से इतना प्यार किया, उसने अपने एकमात्र प्रेमी पुत्र को दिया कि जो उस पर विश्वास करता है वह नष्ट नहीं हो, लेकिन अनंत जीवन प्राप्त करे। मुझे इस छंद से खुशी हुई क्योंकि यह मुझे दिखाता है कि भगवान मुझसे प्यार करते हैं और भगवान मुझसे कितना प्यार करते हैं। दो हज़ार वर्ष पहले पीछे देखें, उसे देखो क्रॉस पर मर रहा। वैसे उसे मेरे लिए मरने की ज़रूरत नहीं थी। वह चाहता था, उसने मुझसे इतना प्यार किया, उसने मेरे पाप के लिए मरना चाहा, तो मुझे नरक में नहीं जाना पड़ेगा। और अगर आप भी ऐसे ही हैं तो कहें, आप जानते हैं मैं एक पापी हूँ, मुझे पता है, मैंने बाइबल के अनुसार नरक जाने का योग्यता प्राप्त की है, पाप का फल मृत्यु होता है, लेकिन मैं नरक में नहीं जाना चाहता। और मैं मानता हूँ कि यीशु मसीह प्रभु हैं, वही एकमात्र व्यक्ति है जो मुझे वहाँ ले जा सकता है। अगर आप ऐसे हैं, मैं आपको प्रार्थना में नेतृत्व दूंगा। ये कोई जादुई प्रार्थना नहीं है, ये सिर्फ यीशु में आपके विश्वास को दर्शाती है।
उस प्रार्थना में आप कुछ इस तरह की बात कहेंगे, प्यारे यीशु, मैं एक पापी हूँ, मुझे मरकर नरक जाना चाहिए, लेकिन मैं मानता हूँ कि आप मेरे लिए मरे। कृपया मुझे बचाओ, मुझे अनंत जीवन दें और मुझे स्वर्ग में ले जाएं। जब मैं मरूं तो मैं केवल आप पर भरोसा कर रहा हूं और कुछ नहीं। ऐसी सीधी आस्था में एक प्रार्थना, क्राइस्ट को भरोसा करते हुए केवल यीशु मसीह को। तो अगर आप तैयार हैं तो उस प्रार्थना को प्रार्थना करें। मैं चाहता हूं कि आप इस समय अपना सिर झुकाएं और मेरे साथ ये प्रार्थना करें। मैं चाहता हूं कि आप इसे अपने दिल में महसूस करें। क्यों नहीं आप ये प्रार्थना करते हैं? प्रिय ईसा, मैं जानता हूं कि मैं पापी हूं और मैं मरकर नरक जाने के योग्य हूं, लेकिन मैं मानता हूं कि आपने मेरे लिए मरा। कृपया मुझे बचाएं और जब मैं मर जाऊं तो मुझे स्वर्ग ले जाएं। मैं आपका अनंत जीवन का उपहार स्वीकार करता हूं और मैं आप पर भरोसा करता हूं और केवल आप मुझे स्वर्ग में ले जा सकते हैं। जीसस, मेरा बचाव करने के लिए धन्यवाद। आमीन। अगर आपने उस प्रार्थना को किया और अपने हृदय में इसका अर्थ समझा, इसका मतलब है कि आप केवल यीशु पर भरोसा कर रहे हैं, कुछ और नहीं, किसी और पर नहीं, केवल यीशु। भगवान का वादा लें तुम्हारे लिए। परमेश्वर कहते हैं, जो कोई उस पर विश्वास करता है वह नष्ट नहीं होना चाहिए, लेकिन अनंत जीवन प्राप्त करना चाहिए। केवल मसीह में विश्वास के कारण हमारी अनंत जीवन है। इसलिए इसके कारण जब मैं मरूंगा मैं नरक नहीं जाऊंगा, क्योंकि मेरे पास अनंत जीवन है। मैंने इस प्रार्थना को सन उन्नीस सौ छियालीस में किया। तब से मैं पूर्ण रूप से सही नहीं रहा, लेकिन उसके बाद से मेरे अनंत जीवन है और मैं इससे कभी नहीं खोऊंगा, क्योंकि यह अनंत जीवन है। मेरा उद्धार मेरे कर्म पर आधारित नहीं है। मेरी रक्षा यीशु मसीह और उसकी सत्यता पर आधारित है और उसका वादा। वो कहते हैं, अगर आप मुझ पर विश्वास करते हैं और मुझ पर भरोसा करते हैं तो मैं आपको स्वर्ग ले जाऊंगा, मैं आपको अनंत जीवन दूंगा। यही मैं पर भरोसा कर रहा हूँ। मैं स्वर्ग जा रहा हूँ नहीं क्योंकि मैं अच्छा हूँ, मैं स्वर्ग नहीं जा रहा क्योंकि मैं बैप्टिस्ट हूँ, मैं स्वर्ग नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं अच्छा जीवन जीता हूँ और अपने पड़ोसियों के प्रति अच्छा व्यवहार करने की कोशिश करता हूँ। मैं इसलिए स्वर्ग जा रहा हूँ क्योंकि मैं समझता हूँ कि मैं पापी हूँ। मुझे एक उद्धारक की ज़रूरत है और मैं यीशु मसीह को मेरा उद्धारक मानता हूँ। उस दिन के लिए प्रभु की स्तुति करता हूँ। मैं खुश हूँ कि किसी ने मुझे दिखाया कि बाइबल स्वर्ग जाने के बारे में क्या कहती है। यदि आप बच गए हैं, क्या आप आज बच जाएंगे? देखने के लिए धन्यवाद। अच्छा दिन बिताएं।